सभी बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। क्लास की हम शुरुआत करेंगे। शुरुआत करने से पहले हम एक बार रिवाइज करेंगे जो हमने कल पढ़ा था। कल हमने क्या पढ़ा था? ये जो कोडेट है इसका क्लासिफिकेशन चल रहा था, तो इसकी आउटलाइन हमारे माइंड में बनी रहे, क्योंकि हमें क्या पढ़ना है, क्लासिफिकेशन पढ़ना है, तो ये आपके माइंड में इसकी एक इमेज बनी रहनी चाहिए। तो देखो, मैंने कल आपको क्या बताया था, कोडेट का जो क्लासिफिकेशन है उसको टू ग्रुप्स में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। पहला यहाँ पर एक्रिनेटा है, दूसरा यहाँ पर क्या है, Craniata है। अब ये जो एक्रिनेटा है इसको भी दो Subphylum में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। दो कौन कौन से थी, एक तो यूरोकोडेटा था और एक क्या था, सिफेलोकोडेटा। तो मैंने अब तक पढ़ा दिया आपको एक्रिनेटा और एक्रिनेटा के दोनों Subphylum मैंने आपको क्या कर दिए हैं, बता दिए हैं। आज हम अब Craniata से स्टार्ट करेंगे, ठीक है भाई। Craniata में मैं आपको पूछूं कि यहाँ पर क्रेनियम प्रेजेंट होगी या नहीं। अरे भाई, Craniata में क्रेनियम और हेड क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ये तो पता है ना आपको, ठीक है। यूरोकोडेटा Craniata के अंतर्गत आता है। अभी जो Craniata है इसका एक Subphylum है, हिंदी में Subphylum को उपसंघ कहा जाता है, और कौन सा है वो, वर्टिब्रेटा। ध्यान रखना भैया, क्या है, वर्टिब्रेटा। अब ये जो वर्टिब्रेटा है इसके भी दो डिवीजन हैं। दो डिवीजन कौन कौन से हैं, एक Agantha है और एक कौन सा है, गैनेथोस्टोमेटा। अब यहाँ पर ये बता चुकी हूँ मैं आपको, जोज यहाँ पर एब्सेंट होते हैं, जबड़े यहाँ पर एब्सेंट होते हैं, तो यहाँ गैनेथोस्टोमेटा में जबड़े प्रेजेंट होंगे या एब्सेंट, भैया प्रेजेंट होंगे। अब ये जो Agantha है इसको भी दो क्लासेस में डिवाइड किया गया है, ऑस्ट्रियोकोडर्मी और साइक्लोस्टोमेटा। अब ये जो गैनेथोस्टोमेटा है इसकी भी दो सुपर क्लास हैं। दो कौन कौन सी है देखो भैया, दो कौन कौन सी एक बार यहाँ पर देखो आप। दो यहाँ पर, एक तो पीसीज है और एक है यहाँ पर टेट्रापोडा। अब ये जो पीसीस है इसको भी थ्री क्लासेस में डिवाइड किया गया है। पहली कौन सी है, प्लेकोडर्मी है, दूसरी कौन सी है, कॉन्ड्रियोक्थीज है, तीसरी कौन सी है, ऑस्टियोक्थीज है, ठीक है। और यहाँ पर जो टेट्रापोडा है इसमें भी चार क्लासेस में इसको डिवाइड किया गया है। तो पहला यहाँ पर एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एवीज और कौन रह गया, मैमेलिया। हम किस में आते हैं, अरे किस में आते हैं बताना जरा। तो ये एक आउटलाइन है किसकी, कॉर्डेट के क्लासिफिकेशन की। रिपीट कर दी है, याद कर लेना भाई अच्छी तरीके से। तो आज हम यहाँ से पढ़ेंगे, Craniata से पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो इधर ये जो Craniata है इसमें हायर कोडेट्स आते हैं। आप ये बताना भाई हायर कोडेट्स हैं कौन से, बताना जरा।
अभी जो Craniata है इसका एक Subphylum है, कौन सा? वर्टिब्रेटा। ठीक है, वर्टिब्रेटा के अंतर्गत जो नोटोकोड होती है वो वर्टिब्रल कॉलम में क्या हो जाती है? कन्वर्ट हो जाती है। और ये जो वर्टिब्रल कॉलम है ये कैसी होती है? यहाँ पर देखो, ये बोनी और कार्टिलेजिनस होती है, यानी अस्थि और कैसी होती है? उपास्थिल होती है। यहाँ पर क्रेनियम प्रेजेंट होता है। भाई Craniata के अंतर्गत क्रेनियम तो प्रेजेंट ही होता है, ये पहले भी बता चुकी हूँ। भाई Craniata के अंतर्गत क्रेनियम और हेड क्या होते हैं? प्रेजेंट होते हैं। ये जो क्रेनियम है, मस्तिष्क के चारों ओर क्या प्रेजेंट होता है? क्रेनियम प्रेजेंट होता है। ठीक है, यहाँ पर हेड डेवलप्ड होता है, ये बात पहले ही बता चुकी हूँ। जब स्टार्ट किया था Craniata तब बता दिया था कि सिर क्या होगा, विकसित होगा, और क्या प्रेजेंट होता है? क्रेनियम प्रेजेंट होता है। नोटोकोड यहाँ पर वर्टिब्रल कॉलम में क्या हो जाती है? कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, एक्सोस्केलेटन यहाँ पर प्रेजेंट होगा, बाह्य कंकाल यहाँ पर क्या होता है? उपस्थित होता है। ठीक है, अब ये जो अगली लाइन है इसको ध्यान से देखना भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों है? देखो इधर, इसीलिए यहाँ पर क्या लगा रखा है? नोट लगा रखा है। तो आप भी इसकी क्या लगाना है, आपको भी नोट लगाना है। देखो, all vertebrate are chordates but all chordates are not vertebrata. क्या बताया यहाँ पर भाई, जितने भी वर्टिब्रेट हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं? कोडेट होते हैं। ठीक है, लेकिन सारे कोडेट वर्टिब्रेट हो ये बात सही नहीं है। कैसे सही नहीं है? देखो एक बार ऊपर चलेंगे फिर से, देखो इधर, अब ये देखो इधर से देखो, हाँ अब ये देखो जो एक्रेनिएटा वाला पार्ट है, ध्यान से देखना भैया, ये जो एक्रेनिएटा वाला पार्ट है ये कोडेट में तो आता है, आता है ना भाई। यूरोकोडेटा और सिफेलोकोडेटा ये क्या है? कोडेट है, लेकिन ये वर्टिब्रेट थोड़ी ना है, वर्टिब्रेट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि Craniata का Subphylum क्या होता है? Vertebrata होता है, और ये किस में आते हैं? एक्रेनिएटा में आते हैं। समझ में आ गया ना? अब उसी लाइन पे चलो, देखो कहाँ थी, ये रही, यही लाइन थी ना, क्या थी? All vertebrate are chordate but all chordate are not vertebrate. ठीक है भाई, सारे के सारे वर्टिब्रेट क्या है? कोडेट हैं, लेकिन सारे के सारे कोडेट वर्टिब्रेट हैं ये बात सही नहीं है, क्योंकि यूरोकोडेटा और आ, कौन सा रहेगा? सिफेलोकोडेटा, ये क्या है? कोडेट है पर वर्टिब्रेट नहीं है। ठीक है, अब देखो Subphylum -Vertebrata के भी दो डिवीजन हैं। दो डिवीजन कौन कौन से हैं भाई, बता रखा है ये तो मैंने आपको, Agantha और Ganthostomata. ठीक है, Agantha और Ganthostomata ये Vertebrata के दो डिवीजन हैं, प्रभाग हैं।
तो इन दोनों के बीच में हम क्या देखेंगे, डिफरेंस देखेंगे। देखो यहाँ पर जबड़े उपस्थित होते हैं, सॉरी उपस्थित नहीं होंगे, अनुपस्थित होते हैं। देखो ए का मतलब क्या होता है, अब्सेंट होता है, ठीक है। और यहाँ पर जबड़े क्या होंगे, उपस्थित होंगे। माउथ यहाँ पर राउंड होगा यानी गोल होगा, जबकि यहाँ पर माउथ कैसा होगा, अरे कैसा होगा, गोल नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर बाएं कंकाल अनुपस्थित होगा, जबकि यहाँ पर कंकाल क्या होता है, प्रेजेंट होता है। जेनिटल डक्ट की बात करें तो भैया यहाँ पर एब्सेंट होगी, जबकि यहाँ पर क्या होती है, प्रेजेंट होगी। प्रेजेंट किस में होगी, गैनेथोस्टोमेटा में। एब्सेंट किस में होगी, Agantha में। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो नोटोकॉर्ड है वो परसिस्टेंट और इम्परफेक्ट वर्टिब्रल कॉलम फाउंड। क्या समझ में आया भाई, जो Agantha है, ठीक है, Agantha है उसमें नोटोकॉर्ड चिरकाल तक होती है, और अगर वर्टिब्रल कॉलम होती है तो वो कैसी होगी, इम्परफेक्ट होगी, ठीक है, परफेक्ट नहीं होगी। जबकि गैनेथोस्टोमेटा की बात की जाए तो यहाँ पर क्या होगी, परफेक्ट होगी, प्रेजेंट होगी और क्या होगी, परफेक्ट होगी। यहाँ पर देखो वन और टू सेमी सर्कुलर कैनाल यहाँ पर क्या होती है, प्रेजेंट होती है। क्या होती है, प्रेजेंट होती है। सेमी सर्कुलर कैनाल, हिंदी में इसको अर्धवर्ताकार नलिकाएं कहते हैं, और ये कहाँ प्रेजेंट होती हैं, इंटरनल ईयर में प्रेजेंट होती हैं। ध्यान रखना कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं, इंटरनल ईयर में प्रेजेंट होती हैं। और संख्या में क्या होती हैं, या तो एक हो सकती है या फिर क्या हो सकती हैं, दो हो सकती हैं। जबकि गैनेथोस्टोमेटा की बात करें तो यहाँ पर तीन पाई जाती हैं। कितनी पाई जाती हैं भैया, तीन पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं, तीन अर्धवर्ताकार नलिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है। आगे देखो, यहाँ पर one pineal eye along with two lateral eye, यानी एक तो यहाँ पर पीनियल नेत्र प्रेजेंट होते हैं और दो यहाँ पर पार्श्व नेत्र प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब पीनियल आई यहाँ पर क्या होती है, एब्सेंट होती है। एब्सेंट किस में होती है, गैनेथोस्टोमेटा में होती है, ठीक है। अगला पॉइंट अपना रहेगा, यहाँ पर पेड अपेंडेजेज क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, जबकि यहाँ पर क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तो ये Agantha और गैनेथोस्टोमेटा का अंतर है, समझ में आ गया होगा। अब देखो divisionAgnatha, जो divisionAgnatha है इसकी भी कितनी क्लासेस हैं, दो क्लासेस हैं, ठीक है। एक यहाँ पर ऑस्ट्रियोकोडर्मी है, दूसरी यहाँ पर साइक्लोस्टोमेटा है। तो सबसे पहले अपन यहाँ पर ऑस्ट्रियोकोडर्मी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, सही दिख जाए।
अब देखो, ये फर्स्ट वर्टिब्रेट होते हैं। भाई फर्स्ट वर्टिब्रेट कौन होते हैं? अरे कौन होते हैं? ओस्टियोकोडर्मी होते हैं, ठीक है। ये फ्रेश वाटर फिशेस थी, थी मतलब ये अब नहीं है, नष्ट हो चुके हैं, तभी तो पास्ट में चली गई ना चीज़ें। इनके शरीर पर हार्ड स्केल्स पाए जाते हैं। क्या होते हैं? हार्ड स्केल्स पाए जाते हैं और इसके सारे के सारे मेंबर क्या हो चुके हैं? नष्ट हो चुके हैं। एग्जाम्पल देखो, सिफिलेस फिश, ठीक है, सिफेलेस फिश बोले में थोड़ा ना अजीब सा लग रहा है ना, बट ये क्या है, सारे के सारे नष्ट हो चुके हैं और ये फर्स्ट वर्टिब्रेट थे। कौन से? ऑस्ट्रियोकोडर्मी। किस में आता है? Agantha में आता है, ठीक है। अब देखो, अब अगला जो हमारी क्लास रहेगी वो कौन सी रहेगी? साइक्लोस्टोमेटा रहेगी, ठीक है। अभी जो साइक्लोस्टोमेटा है ये कैसी है भाई? इसमें जो फिश आती हैं वो कैसी होती हैं? फॉल्स होती हैं, असत्य होती हैं। यहाँ पर देखो माउथ राउंड और सक्टोरियल होता है, यानी इनका जो मुंह है वो गोल होता है। सक्टोरियल का मतलब क्या समझ में आया भाई? चूसक, चूसक मतलब सक करने वाला, किसी तरल पदार्थ को क्या कर लेता, सक करने वाला, यानी क्या बोले आप इसको, चूसक के, चूसक के रूप में अनुकूलित हो जाना, ऐसे ठीक रहेगा, ठीक है भाई। सीधी सी बात है, चूसना होता है इसका मतलब, सक्टोरियल का मतलब सक करना होता है किसी तरल पदार्थ को। अब देखो यहाँ पर जो गिल स्लिट्स हैं वो क्या होंगी? प्रेजेंट होंगी, ठीक है भाई। ग्रसनी क्लोम दरारें प्रेजेंट होंगी और पेड़ के रूप में होंगी, या तो छः होंगी या फिर क्या होंगी, पाँच होंगी। सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ पर क्लोज्ड टाइप का होता है। कैसा होता है? क्लोज टाइप का। क्या पढ़ रहे हैं? साइक्लोस्टोमेटा पढ़ रहे हैं। किस में आती है ये? Agantha में आती है, ठीक है। अगला पॉइंट है अपना हार्ट टू चैम्बर्ड होता है। क्या पढ़ रहे हैं रे, ये तो पता है ना। हम्म, हार्ट टू चैम्बर्ड होता है। ये कैसा होता है? वीनस हार्ट होता है। और वीनस हार्ट आप सबको पता है कि किस में पाया जाता है भाई? ज़्यादातर ये मछलियों में ही पाया जाता है, है ना। ये क्या करता है? अनप्योर ब्लड को पंप करने का काम करता है, ठीक है, ऑक्सीजन को पंप करने का काम करता है। यहाँ पर जो किडनी है ये प्रोनेफ्रिक और मीजोनेफ्रिक किडनी पाई जाती है। और यहाँ पर मोनोराइनस कंडीशन यहाँ पर क्या होती है, प्रेजेंट होगी। क्या होती है मोनोराइनस? मतलब एक नासा छिद्र उपस्थित होते हैं, ठीक है। और हमारे में कितने होते हैं? दो होते हैं। ये पैरासाइट होती है और स्केवेंजर होती हैं। स्केवेंजर मतलब सफाई कर्मी होती है। पैरासाइट का तो पता है ना, किसी और ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड रहती है पैरासाइट के रूप में, तो और सफाई कर्मी भी होती हैं ये। यहाँ पर जो क्रेनियम और वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होते हैं और ये कैसे होते हैं? कार्टिलेजिनस होते हैं, यानी उपास्थिल होते हैं।
स्केल्स यहाँ पर एब्सेंट मिलेंगे, यानी इन फिशेस के ऊपर सल्क क्या होंगे, अनुपस्थित होंगे। ये समुद्री होते हैं, यानी ये जो मछलियाँ हैं वो कैसी होती है, समुद्री होते हैं। रिप्रोडक्शन के लिए ये फ्रेश वाटर में आती हैं, ठीक है। और रिप्रोडक्शन से लार्वा उत्पन्न करने के बाद में इनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, मर जाती हैं ये, और इनके लार्वा पुनः समुद्री जल में आ जाते हैं। भाई ये क्या करती हैं, रिप्रोडक्शन के लिए ये जो फिश है फ्रेश वाटर में जाती हैं, ठीक है भाई, फ्रेश यानी स्वच्छ जल में जाती है, मैराइन में नहीं जाती। और जैसे ही रिप्रोडक्शन करेंगे, लार्वा उत्पन्न कर दिया, खुद क्या होती है, मर जाती हैं। अब ये लो जो लार्वा है ये मेटामॉर्फोसिस की प्रोसेस के द्वारा फिर कहाँ चला जाता है, समुद्री जल में चला जाता है। जैसे ही इस लार्वा को ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर रिप्रोडक्शन करने के लिए वापस किस में आएगा, फ्रेश वाटर में आएगा। ये प्रोसेस इस तरीके से चलती रहेगी। इनमें एक या दो सेमी सर्कुलर कैनाल यानी अर्धवर्ताकार नलिकाएं पाई जाती हैं। यहाँ पर पीनियल आई प्रेजेंट होती है, इसके साथ साथ पार्श्व आई भी क्या होती हैं, प्रेजेंट होती हैं। किडनी की बात मैंने बता दी, ये रिपीट हो गया वापस यहाँ पर। यहाँ पर प्रोनेफ्रिक और ये मीजोनेफ्रिक होती हैं। ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, यूनिसेक्सुअल का मतलब ये एक लिंगी होते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन यहाँ पर कैसा होता है, एक्सटर्नल होता है, और डेवलपमेंट यहाँ पर कैसा होता है, इनडायरेक्ट होता है। इनडायरेक्ट का मतलब है, मैं बता चुकी हूँ, अगर डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है तो वहाँ लार्वल फॉर्म क्या होती है, एब्सेंट होती है। इनडायरेक्ट यानी अप्रत्यक्ष रूप से परिवर्तन होता है तो वहाँ पर लार्वल फॉर्म क्या होंगी, प्रेजेंट होंगी। एग्जाम्पल इसका देखो, पेट्रोमाइजोन, ठीक है, क्या है, पेट्रोमाइजोन। अभी जो पेट्रोमाइजोन है इसके लार्वा का क्या नाम है, एमोसीट लार्वा। ये क्वेश्चन पूछा गया, पता नहीं किस एग्जाम में पूछा गया, बट एमोसीट लार्वा है ऐसे कुछ था, और ऑप्शन में पेट्रोमाइजोन था, और पेट्रोमाइजोन का एक दूसरा नाम और है लैम्प्रे। तो दोनों में से कोई एक नाम आ सकता है या फिर दोनों भी आ सकते हैं, वो एग्जामिनर एग्जामिनर के मूड पर डिपेंड करता है, ठीक है। अब देखो ये मैंने बता ही दिया, इसका एग्जाम्पल क्या है, पेट्रोमाइजिन या फिर पेट्रोमाइजिन को लैम्प्रे भी कहा जाता है। इसकी लार्वा का नाम क्या है, एमोसीट लार्वा है। छोटा करती हूँ थोड़ा सा, है ना। अब ये जो एमोसीट लार्वा है, एमोसीट लार्वा है, ये सिफेलोकोडेटा और साइक्लोस्टोमेटा के बीच के क्या है, योजक कड़ी है। दूसरा यहाँ पर इसका एक और एग्जाम्पल है, ये है मैगजीन, इसको हैग फिश कहा जाता है और ये पैरासाइट के रूप में रहती है ये फिश, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कंप्लीट हो जाता है अपना, ये क्या पढ़ रहे थे, Craniata पढ़ रहे थे, ठीक है।
भाई Craniata ही पढ़ रहे थे अपन। देखो यहाँ से स्टार्ट किया था Craniata. Craniata का एक Subphylum है VertebrataVertebrata. ये इसके कुछ मैंने आपको करेक्टर वगैरह बता दिए। फिर इसके Subphylum -Vertebrata को दो डिवीजन में डिवाइड किया गया है, यानी दो प्रभाग हैं किसके, Vertebrata के, एक Agantha है और दूसरा कौन सा है, Ganthostomata. दोनों के बीच में मैंने आपको डिफरेंस बता दिया। और फिर एक ये जो Agantha है इसकी दो क्लासेस हैं, एक ऑस्टियोडर्मी है और दूसरी कौन सी है, साइक्लोस्टोमेटा है। तो इन दोनों के बारे में बता दिया। ये जो ऑस्टियोडर्मी है इस क्लास के तो सारे मेंबर क्या हो चुके हैं, नष्ट हो चुके हैं, ठीक है। और ये इसका मैंने आपको बताया दिया, साइक्लोस्टोमेटा का एग्जाम्पल पेट्रोमाइजोन होता है और पेट्रोमाइजोन का जो लार्वा होता है वो कौन सा होता है, एमोसीट लार्वा होता है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छी तरीके से बता दी। अब देखो ये क्या है, अरे ये क्या है, ये कौन सा डायग्राम, ये देखो एग्जाम्पल बताया था ना ओस्टियोडर्मी का, सिफिलेस फिश, ये रही, देख लो इस तरीके की होती है ये, इसमें नज़र आ रहा है आपको। देखो ये यहाँ पर लेटरल आई प्रेजेंट होती है, लेटरल यानी पार्श्व आई प्रेजेंट होती है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो नज़र आ रही है इधर आपको, ये पीनियल आई है और ये लेटरल हॉर्न है यहाँ पर, ये पेक्टोरल फिन है। तो इस तरीके से इसका क्या होता है, डायग्राम होता है, देख लो। और मुंह इसका देखो कैसा होता है, राउंड होता है ना। तो ये था। आगे देखो ये बस ये तो देखो लेबल डायग्राम है और ये वैसे थ्री डी का है, तो ये इस टाइप की होती है। देखो मुंह इसका आगे की तरफ राउंड ही होता है। तो आगे देखो ये मैगजीन हैग फिश है, ये आपको नज़र आ रही है, इस तरीके से होती है वो भी। ये पैरासा-, पैरासाइट के रूप में होती है। देखो इधर इसमें ये मीडियन फिन है, वेटरल फिन है और यहाँ पर सेंसरी टेंटिकल्स होते हैं। एक्सटर्नल गिल स्लिट्स यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं, ये रहे, ठीक है। और ये नॉस्ट्रिल है ऊपर की तरफ, तो ये मैगजीन और इसको हैगफिश कहा जाता है। और ये है पेट्रोमाइजिन, ठीक है। क्या है, पेट्रोमाइजिन। पेट्रोमाइजिन का लार्वा का क्या नाम है, एमोसीट लार्वा। यहाँ पर देखो ये बकल फिन आपको नज़र आ रहा है। यहाँ पर सेवन फेयर पेयर यानी यू, अ, जो जोड़े होते हैं ना वो, एक्सटर्नल गिल अपर्चर यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं और आई यहाँ पर डेवलप्ड होती है और nostril on top of head, head के ऊपर नॉस्ट्रिल प्रेजेंट होता है। ये यहाँ पर आपको नज़र आ रहे हैं, ये डोर्सल फिन है और ये कोडल फिन है। तो इस तरीके का क्या होता है, ये पेट्रोमाइजिन है।
और ये देखो, ये एक और डायग्राम ले लिया पेट्रोमाइजिन का, दिख रहा है, ये आई है, ये एक्सटर्नल गिल स्लिट्स यहाँ पर नजर आ रहे हैं, बहुत अच्छी तरीके से देखो इसमें दिख रहे हैं आपको। और ये इस तरीके से होता है पेट्रोमाइजिन। पेट्रोमाइजिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर अपनी क्लास कंप्लीट होती है, आगे हम जो बची हुई हैं अपनी क्लासेस वगैरह वो पढ़ेंगे। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।